कि अ कि आपको इस विडियो में इस होटेल के अंदर लेके जाओंगा में जादा कुछ तो नई दिखा पाउंगा पर मैं पूरा दिखाने की पूरी मेरी कोशिश करूंगा चलो अब हम चल दें के लिए तयार है और हम चले के लिए तयार है तो हम चलते हैं देखिए कितने बड़ी है यह बिल्लिंग बहुत ही उंची यह माइनक्राफ्ट में है और अगर आपको यह अगर पसंद आये तो प्लीज सस्क्राइब कि दीजिएगा अब ही मैं अपने लिए तलवार सेलेट कर रहा हूं क्योंकि इससे अगर मैं गलती से कुछ दबा भी दूँ तो भी वह कुछ जल्ली नहीं तूटेगा चलो फिर अब हम अंदर चलते हैं देखिए इंट्रेंस तो बहुत ही अच्छास है यह देखिए कितनी आलिशान है यह बीडिलिंग पेड़ तो बहुत बड़े बड़े हैं यह बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी है देखिए कितना आदिशान बीडिलिंग है देखिए इतना सुन्दर है यह बीडिंग अब हम अंदर चलने के लिए तयार है चल तो चलते हैं यह देखिए कितना सुन्दर है ये देखिए ये वाला यह एक बार है ये ये नीचे एक्दम अच्छी मैंने गानीशिंग की है पानी से और ये देखिए बाहर का व्यू की यहां से देखा जा सकता है अब चलिए देखिए यह यहाँ पर से हम फ्लोर्स जा सकते हैं और यह देखिए यह इतना अच्छा और सुन्दर है यह कितना अच्छा ब्यूटिफुल है यह अब यह ओपर हम जाकर आपको दिखाते हैं हॉल उपर का हाल है यह देखिए देखिए कितना सुन्खर और कितना बड़ा हॉल है रहे हम सिर्फ रहे है आपकों सारे एक ही जैसे हैं यह लिफट vind में और यह देखिए यह एक रूम है देखिए हम आपको चिफ ये एक दो ही रूम दिखाएंगे क्योंकि सारे रूम एक ही चैसे बनाए गए हैं देखिए कितना खुब्सूरत है यहां से आप व्यू देख सकते हैं अपना अच्छा गार्डन मैं आपको अपना गार्डन भी दिखाऊंगा चल ये बा अब चलो आम अब बाहर निकलने के लिए तैयार है तो अब चलो निकलेते हैं हम बाहर चलिए निकल गए अब मैं आपको अपना गार्डन भी दिखाऊंगा ये देखिए यहां का कितना असुंदर नजारा है देखिए चलो अब हम अंदर जाते हैं अंदर मतलब गार्डन क देखिए देखिए बहुत ही जादा बड़ी है यह बिलिंग आलिशान है यह बहुत आलिशान बिलिंग चलो अब हम गार्डन में आ चुके हैं यह देखिए कितने बड़े बड़े पेड़ है यहां पे देखिए कितने बड़े पेड़ा हैं आपको जरूर यह देखने में बड़े बड़े पेड़ बनाए हैं, देखिए, कितना आलिशान है, यह देखिए, एक नहीं, दो नहीं, कई सारे पेड़ हैं यहां पे, एक असली जंगल की तरह यहां पे बहुत सारे पेड़ है, यह देखिए, यहां कार स्टेंड है, यहां कार स्टेंड करते हैं, और यह द देखिए वियोडिंग का फर्स्ट उपर का वियू यह देखिए उपर जाके हम दिखाते हैं अच्छे से यह देखिए वियोडिंग कित्ती सुद्धर है आपको जरूर यह पसंद आएगी और प्लीज यह वियोडिंग को देखने के पाद प्लीज एक लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए प्लीज अब आप मैं आपको यह देखिए क्रिसमस ट्री भी है इतनी खुबसूरत अब मैं आपको अब इसके पेड़ के अंदर दिखाऊंगा यह देखिए पेड़ों के अंदर पेड़ के अंदर चले गया हम यह देखिए अब मैं आपको एक बार फ रेड़ हैं यह दूसरा साइड है बेड़िंग का जहां से हमने इंट्री की थी चलो आगे बढ़ते हैं हम चलो हम अधी रास्ते तो पार कर चुके हैं यह बहुत ही बड़ी बियूलिंग है बहुत ही बाड़ी आलिशान है यह ब्यूलिंग इसको बनाने में बहुत मेहनत लगती है अब मैं आपको असल में यह ब्यूलिंग एक होटेल है यह होटेल ताज महल का होटेल है ताज महल में लोग विजिट करने आते हैं तो यही होटेल में रुकने के लिए इंतिजाम किया गया है से पहले मैं आपको यहां का क्रिस्मस ट्री दिखाता हूँ इप यूर्लिंग का सबसे बड़ा क्रिस्मस ट्री यह देखिए आप हमारे सामने आई ही चुका है वो क्रिस्मस ट्री देखिए कितना आलिशान कितना आलिशान है देखिए यह देखिए कितना आलिशान क्रिस्मस की है चलो अब हम ताज महल का होटल तो आम ने दिखा दिया है अब ताज महल भी थोड़ा घूम लेते हैं ये देखिए मेरे सामने ही ये वाला क्रिस्मस री है और ये देखो मेरे सामने ही ताज महल है अच्छा और सुन्दर है चलो तो हम अभी अंदर चलते हैं ओ हम नीचे केल चुके हैं चलो ऊपर जाने की कोशिश करते हैं चलो ऊपर आ गये चलिए अब ये देखिए कितना खुब्सूरत है रस्ता ये देखिए अब हम आपको ताज महल के अंदर जाकर दिखाएंगे ये देखिए ये कितना सुन्दर है ये बीवी का मकबरा है इसके पर मैं बहुत ह्याओं ये देखिए हम यह पर आपको ये दिखा रहे हैं ताज महال ये हम दूसरी तरफू निकल गए है देखिए हम थोड़ा दूर जाकर आपको दिखा रहे और देखिए नजदी का रहा रहे इए ये इसके दूसरे साइट के तरफ है यह देखिए दूसरा इंटरेंस है इसका यह देखिए आपको यह बहुत अच्छा लग रहा होगा अब चलो हम उसके अंदर जाते हैं इसके अंदर जो बोर्ड और बटन है मैं उसे तोड़ रहा हूँ क्योंकि इससे हम टेलिपोर्ट होके ताज मह से बहुत ज़ादा दूर जा सकते है इसलिए मैं इसे तोड रहा हूँ चलिए अब मैं अंदर जाने की कोशिश करता हो ऊच चलिए अब अब अंदर हम आग चुके हैं अब मैं इसके अंदर भी एक और बटन है उसे भी तोणी है यह देखिए इसे भी मैंने तोड़ दिया अब ठेंक यू फ्रेंड्स